Dear students, अब हम discuss करेंगे exercise 4.2 का question number 5 question number 5 को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक चीज बहुत अची तरीके से समझ आएगी यहाँ पे लिखा हुआ the altitude of right triangle is 7 cm less than its best हमें best के बारे में पता नहीं है बस इतना पता है कि right triangle है और उसका जो altitude है altitude का मतलब होता है height वो उसके base से 7 cm कम है question को ध्यान से पढ़ना होता है समझना होता है उसके बाद question को हमें solve करना होता है solution तो बहुत सारे लोग बताते हैं मेरा main मक्सद होता है question को समझाना ताकि इस तरीके के question की जो language आपके exams में आएगी तो आप solve कर पाऊगे यहां लेखा हुआ if hypotenuse is 13 cm find the others two sides हमें दूसरी दो sides find out करना है इसको मैं समझाता हूँ एक practical से एक triangles को draw करके यहां से sap ले लेते हैं और एक right triangle हमें हाँ पे लेता हूँ यहां पे I think right triangle तो नहीं है क्या मेरे पास और saps में कुछ चीज़े हैं क्या ओके कोई issue नहीं है यहीं से हम ले लेते हैं एक इसी के त्रू ही triangle को देखते हैं यह तो triangle है लेकिन यह right triangles नहीं है यह right triangle अपने पास में नहीं दिया हुआ तो सबसे पहले तो इसको हम हटा देते हैं और question को solve करते हैं मैं आपको right triangle draw करता हूँ देखें right triangle का मतलब आप समझो simple सी वात यार कि जिसमें 90 degree angle बनता है उसको right triangle करते हैं यह होता है आपका right triangle अब इस question को समझने में क्या आपको दिक्कत आ रही है कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए वैसे तो बेसे माल लो यह आपका a यह b और यह c होगा यहाँ पे base के बारे में कोई idea नहीं मैंने माल लेगी जो इसका base है वो x है अब यह जो इसका altitude है altitude जो है न वो इसके base से 7 cm का मैं question में यह आप पढ़ पा रहे हूँ 7 cm less than its base तो base अगर मैंने x माल लिया है तो इसका जो altitude होगा वो गया x minus 7 और यह जो hypotenious है न यह सी इसका hypotenious कहलाता है यह आपको बता होगा यह hypotenious है और pythagoras फिर हम आपने पढ़ी होगी तो उस basis पे हम इस equations की through इसकी दो other sides को find out कर सकते हैं देखें सबसे पहले मैंने मान लिया let the base is quality यहाँ पर मैं लिखना है start कर दो let the base देखें जब भी आप मेरे साथ question को करें तो साथ में pan को पी ले करके बैठें तो ही आप इस ही question को question को करें let the base is quality x centimeter यह आपको clear है बिल्कुल clear होना चाहिए अब therefore हम कह सकते है height आपकी कितनी दी हुई है so therefore height h e i g s t height height is equal to कितना हो जाएगा x minus 7 में आपको बता है और जो hypotenuse है वो हमें दिया हुए given that given है given that hypotenuse आपको दिया हुआ है और hypotenuse अगर किसी चीज की दी हुई है हमें hypotenuse तो आप यहाँ पे clear cut कह सकते है वो 13 आपको दिया हुआ right जब आपको यह hypotenuse दिया हुआ है तो हम यहाँ पे use करेंगे pythagoras theorem और pythagoras theorem क्या कहती है hypotenuse का जो square होता है न वो base और perpendicular के square के बराबर होता है using pythagoras, pythagoras, pythagoras theorem, pythagoras theorem के according हम चीज़ों को देख सकते हैं और समझ भी सकते हैं तो pythagoras theorem में आप क्या देख पा रहे हूँ कि जो hypotenuse का square है वो base और perpendicular के square के बराबर है base का square हो गया और यह हो गया आपका perpendicular के square x-7 के square equal to 13 के square के बराबर होंगे यह पाइदगoras theorem क्याता है तो आप देखें यहाँ पे यहाँ पे आप देख पा रहे हो x square है और यह है आपका a-b का whole square और a-b का whole square क्या होता है a square minus 2ab plus b square तो यहाँ पे हम करने वाले हैं सबसे पहले क्या x square याणि कि a square minus 2ab याणि कि 2 into 7 into x याणि कि 14x minus का 14x और फिर 7 से नचा 49 प्लस का 49 और अगर मैं यहाँ पे देखूं कि 13 का square होता है 169 अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ x square और x square यह हो जाएंगे 2x square minus का 14x और फिर अगर मैं इस 49 को लिखा हुआ है 49 प्लस का और यह minus का 169 होगा जब यह इस तरफ आएगा equal to के तो यह equal to 0 हो जाएगा अब यहाँ से जो equations आएगी जोकि 169 को हमने इस तरफ कर लिया है तो अब हमारे पास एक equation बनेगी वो equation हमारी क्या बनने वाली है ध्यान से आप देखना यह बनने वाली है 2x square minus का 14x और फिर अगर हम 169 में से 49 को अगर माइनस करते हैं 169 में से अगर हम 49 को माइनस करते हैं तो answer होगा 120 क्या होगा minus का 120 होगा क्योंकि minus का नंबर बढ़ा है क्या हम इसमें 2 का divide कर सकते हैं बिल्गुल कर सकते हैं तो 2 sum में common है तो यहाँ पर अगर 2 का divide करते हैं तो हमारे पास हो जाएगा x square minus का 7x और minus यहाँ पर अगर हम करते हैं 2 का divide तो होगा 60 is equal to 0 अब एक और चीज़ यहाँ पर समझते हैं सबसे पहली चीज़ यह है x square minus 7x minus का 60 is equal to 0 तो यहाँ पर 60 का si square हमें देखना है जिसको plus या minus करने पर 7 के equal में होना चाहिए 60 का ऐसा factor जिसको plus या minus करने पर 7 के equal में होना चाहिए तो इसको हम solve करने वाले हैं अब यहाँ पर देखिए ध्यान से x square 60 का factor क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए 60 का ऐसा factor जिसको plus या minus करने पर 12 और 5 12 और 5 होंगे 12 और 5 को अगर आप 8 करते हो तो 7 होगा तो आप देखिए 12 और 5 मुझे चाहिए तो यह minus का 12 x होगा और plus का 5 x होगा क्योंकि 12 में से 5 को minus करेंगे 12 का number minus का इसलिए बड़ा रखा क्योंकि यहाँ पर minus का number है और minus का 60 equal to 0 अब यहाँ पर मैंने x को common ले लिया तो यह बचेगा x minus का 12 और फिर यहाँ पर अगर मैंने 5 को common ले लिया है इन दोनों ही terms में तो क्या होगा x minus 12 होगा यहाँ भी क्या होगा x minus 12 तो equal to होगया 0 अब दीखिए यहाँ पर ध्यान से समझने की कोसिस करना यह हो जाएगा x plus 5 और दूसरे bracket में हो जाएगा x minus 12 equal to 0 अगर मैं यहाँ से value find out करने की कोसिस करूँगा x की तो क्या होगा यहाँ पर जो इसका base आएगा x plus 5 equal to अगर आप 0 रखते हो तो x की value यहाँ पर हो जाएगी minus 5 चुकि base minus में centimeter कभी नहीं हो सकता तो यह value तो हम नहीं रखेंगे अब यह लिखा हुआ x minus 12 equal to 0 तो यहाँ पर x की जो value आ गई है वो आ गई है 12 यानि कि यह हो सकता है perfect आपका यह base हो गया तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जो minus में है वो कभी भी वो equal नहीं हो सकती तो यह value एक्जिस्ट तो करती नहीं है तो हम लिख सकते हैं कि therefore x equal to 12 and second side तो आपके सकते हो base जो हमारा आया है यहाँ पर जो base आया है पहली side first side हमारे क्या यह base base हमारी first side है okay base हमारी क्या हो जाигे first side so base हमारी क्या हो जाएगी 12 cm क्यों क्योंकि x की value 12 another side क्या हो जाएगी हमारी another side हमारी क्या हो जाएगी आपको उभी पता है x minus 7 है तो यहाँ पे 12 minus 7 यानि कि plus का 5 होगा क्या हो जाएगा 5 cm तो हम कह सकते हैं कि the other two sides are 5 and 12 cm यहाँ पे बिल्कुल लिखा जा सकता है Hence Hence the Other two sides Hence the other two sides Other two sides Other two sides Are 5 cm And 12 cm यह बिल्कुल ही clear होगा आपको कि 5 cm और 12 cm है तो यह हमने बात कर ली है Question number 5th के बारे में जह बास्ट